हाय एवरीवन, आज की वीडियो में हम समझने वाले हैं कि आप किस तरह से पाइथन को एक लाइनक्स ऑपरेटिंग सिस्टम पर इंस्टॉल कर सकते हैं। लाइनक्स ऑपरेटिंग सिस्टम आपका Kali Linux हो सकता है, उबंटू हो सकता है, पैरेट ओएस हो सकता है या फिर ब्लैक आर्च हो सकता है। प्रोसेस सभी में सेम है, बस आपकी कमांड्स कुछ अलग हो सकती हैं। और यहाँ पर मैं अपने सिस्टम पर Kali Linux यूज़ करता हूँ, तो मैं आपको उस पर ही बताऊँगा कि आप कैसे पाइथन को इंस्टॉल कर सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं बिना किसी देरी के। लाइनक्स पर पाइथन को इंस्टॉल करने के लिए सबसे पहले आपको अपना टर्मिनल ओपन कर लेना है। टर्मिनल में यहाँ पर मैं सबसे पहले अपनी परमिशंस लूँगा। यहाँ पर आपकी सबसे पहली कमांड होगी जो कि आपकी एक अपडेट कमांड होगी, तो इससे आपको अपडेट कर देना है। अपडेट करने से क्या होगा, जो भी आपके फाइल्स होंगे, फोल्डर्स होंगे, उनमें जो भी अपडेट आएगा वो आपको मिल जाएगा। अगर आप इस कमांड का इस्तेमाल नहीं करना चाहते तो ना करें, लेकिन अगर आपका पाइथन इंस्टॉल नहीं हो रहा है तो उसका मतलब आपको अपडेट करना होगा। अपडेट कंप्लीट हो जाने के बाद आपको यहाँ पर सेकंड कमांड टाइप करनी है जो कि है sudo apt hyphen get install python three। ये कमांड आपको टाइप करनी है और उसके बाद एंटर कर देना है। इस तरह से आपके सिस्टम पर पाइथन पैकेज इंस्टॉल हो जाएगा। मेरे सिस्टम पर ये पहले से इंस्टॉल है, इसलिए यहाँ पर इंस्टॉल्ड दिखा रहा है। इस कमांड को टाइप करने के बाद आपको सिंपली अपना ब्राउजर ओपन करना है और टाइप करना है VS Code download और पहली वेबसाइट ओपन कर लेनी है। यहाँ पर आपको तीन ऑप्शंस मिलते हैं, विंडोज़, लाइनक्स और मैक। लाइनक्स के अंदर हमें यहाँ पर दो ऑपरेटिंग सिस्टम दिखा रहा है। अगर आपका ऑपरेटिंग सिस्टम डेबियन बेस्ड है और उबंटू है तो आप इस पर क्लिक करके इसे डाउनलोड कीजिए। अदरवाइज आपका अगर रेड हेड है, फेडोरा है तो आप इसको डाउनलोड कीजिए। तो फिलहाल मैं Kali Linux यूज़ करता हूँ जो कि डेबियन बेस्ड है, तो मैं इस पर क्लिक करूँगा और ये जो हमारा VS Code है ये 92.2 MB का है, तो उसको मैं ओके करके डाउनलोड कर लेता हूँ। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं मेरे सिस्टम पर ये डाउनलोड हो चुका है। उसके बाद इंस्टॉल करने के लिए आपको क्या करना है, अपने टर्मिनल पर आना है और यहाँ पर आपको सबसे पहले अपने डाउनलोड फोल्डर में जाना है। अदरवाइज आप सीधा फाइल के अंदर जाकर यहाँ से डाउनलोड फोल्डर पर जाकर राइट क्लिक करके ओपन इन टर्मिनल पर क्लिक कर सकते हैं। तो इस तरह से आप डायरेक्टली डाउनलोड फोल्डर के अंदर आ चुके हैं। आप इसके बाद आपको टाइप करना है एल एस लिस्ट। इसके बाद आपको यहाँ पर एक फाइल मिलेगी जो कि अभी हमने VS Code के लिए डाउनलोड किया है। सिंपली इसको आपको कॉपी कर लेना है कंट्रोल शिफ्ट प्लस सी से। उसके बाद आपको यहाँ पर टाइप करना है d package hyphen I means install. उसके बाद आपको यहाँ पर ये जो फाइल है इसको पेस्ट कर देना है। पेस्ट कर देने के बाद आपको सिंपली एंटर प्रेस कर देना है और इस तरह से आपके Kali Linux पर भी VS Code install हो जाएगा। मेरे सिस्टम पर पहले से इंस्टॉल है इसलिए मैं ऐसा नहीं कर रहा हूँ।
VS code install होने के बाद आपको सिंपली इसको ओपन कर लेना है। ओपन हो जाने के बाद आपसे यहाँ पर ये थीम कलर पूछेगा, तो आप अपने हिसाब से कोई भी कलर थीम सेलेक्ट कर लीजिए। फिर आपको क्या करना है, सिंपली एक्सटेंशंस में जाना है और यहाँ पर आपको सबसे पहले टाइप करना है Python Python टाइप करने के बाद सबसे पहला जो आपको रिजल्ट मिला है इस पर क्लिक करना है और यहाँ से इसको इंस्टॉल कर लेना है। मैंने पहले से इंस्टॉल किया हुआ है इसलिए यहाँ पर अनइंस्टॉल का ऑप्शन मुझे दिखा रहा है। इसको इंस्टॉल करने के बाद आपको सेकंड डाउनलोड करना है कोड रनर। फर्स्ट रिजल्ट पर आपको फिर से क्लिक करना है, डॉट रन करके आपको यहाँ पर एक आइकन मिलेगा, इसको भी आपको इंस्टॉल कर लेना है। सिर्फ ये दो एक्सटेंशन ही आपको इंस्टॉल करने हैं। इसके बाद आप अपने कंप्यूटर पे पाइथन का कोड लिख सकते हैं। नेक्स्ट वीडियो से हम पाइथन को यूज़ करना सीखेंगे। अगर यहाँ तक आपको कोई भी प्रॉब्लम आई हो या फिर आपका कोई भी क्वेश्चन हो, सजेशन हो, तो आप मुझे कमेंट करके या फिर मेरे इंस्टाग्राम पर डीएम करके मुझे बता सकते हैं।